आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। पिछली वीडियोस में हमने स्केल गुणक, यानी कि स्केल फैक्टर के अनुसार समरूप त्रिभुज की रचना करना सीखा। आज इस वीडियो में हम वृत्त के बाहर स्थित किसी बिंदु से वृत्त पर स्पर्श रेखा बनाना सीखेंगे। क्या आप बता सकते हैं यहाँ प्रत्येक स्थिति में बिंदु से वृत्त पर खींची जाने वाली स्पर्श रेखाओं की संख्या क्या होगी? कोशिश करने के लिए वीडियो को रोकें और फिर अपने उत्तर का मिलान करें। यहाँ इस स्थिति में बिंदु वृत्त के अंदर है और हमने पिछले पाठ में पढ़ा था कि वृत्त के अंदर स्थित बिंदु से वृत्त पर स्पर्श रेखा नहीं खींची जा सकती है। अतः यहाँ स्पर्श रेखा की संख्या शून्य यानी कि ज़ीरो होगी। यहाँ बिंदु वृत्त पर स्थित है और हम जानते हैं कि वृत्त पर स्थित किसी बिंदु से वृत्त पर केवल और केवल एक ही स्पर्श रेखा खींची जा सकती है और वृत्त से बाहर स्थित बिंदु से केवल और केवल दो स्पर्श रेखाएँ खींची जा सकती है। आइए अब देखते हैं कि कैसे वृत्त के बाहर स्थित किसी बिंदु से वृत्त पर स्पर्श रेखाएँ खींची जा सकती हैं। एक वृत्त जिसका केंद्र O है के बाहर स्थित बिंदु माना T से वृत्त पर स्पर्श रेखाएँ खींचनी है। ऐसा करने के लिए सबसे पहले हम बिंदुओं O व T को मिलाते हैं, जिससे हमें रेखाखंड OT मिलती है। अब इस रेखाखंड OT को समद्विभाजित यानी कि बाइसेक्ट करते हैं, जिससे हमें रेखाखंड OT का मध्य बिंदु M प्राप्त होता है, जो रेखाखंड OT को दो बराबर भागों OM व MT में विभाजित करता है। बिंदु M को केंद्र मान तथा OM अथवा MT को त्रिज्या लेकर एक वृत्त बनाते हैं, जो दिए गए वृत्त को बिंदुओं P व Q पर प्रतिच्छेद करता है। अब बिंदु T को बिंदुओं P व Q से मिलाइए, जिससे रेखाएँ TP व TQ मिलती है, जो दिए गए वृत्त पर बिंदु T से दो अभीष्ट स्पर्श रेखाएँ हैं। अब सवाल यह आता है कि कैसे इस रचना से हमें यह स्पर्श रेखाएँ मिल जाती हैं। आइए देखते हैं कैसे।
बिंदु O को बिंदु P से मिलाते हैं, जिससे हमें रेखाखंड OP मिलती है, जो वृत्त की त्रिज्या है। तो आप देख सकते हैं कि कोण TPO अर्धवृत्त यानी कि सेमी सर्कल में बना कोण है। और हम जानते हैं कि अर्धवृत्त पर बना कोण समकोण होता है। अतः कोण TPO समकोण होगा। तो क्या अब हम कह सकते हैं कि TP OP पर लंब है? बिल्कुल सही, यह दोनों एक दूसरे पर लंब हैं। और जैसा कि हमने पिछले पाठ में सीखा था कि स्पर्श रेखा वृत्त की त्रिज्या पर लंब होती है, अतः हम कह सकते हैं कि TP वृत्त की स्पर्श रेखा होगी। तो क्या अब आप ऐसे कह सकते हैं कि TQ भी वृत्त की स्पर्श रेखा है? अभी की गई गतिविधि के अनुसार आप इस प्रश्न का उत्तर खुद ज्ञात कर सकते हैं। आज इस वीडियो में हमने वृत्त के बाहर स्थित बिंदु से वृत्त पर स्पर्श रेखा बनाना सीखा। अगली वीडियो में हम इस पर आधारित कुछ उदाहरण देखेंगे।